श्री राधे राधे। भक्तों, श्रीमद् भगवद गीता के छठे अध्याय के तैतालीसवें श्लोक में प्रभु कहते हैं, तत्र तम बुद्धि संयोगम लभते परोदयिकम यतते च ततो भूय संसिद्धौ कुरु नंदन। अर्जुन को भगवान ने बताया है इस ज्ञान की बात को कि जीव के अनेक जन्मों के पिछले संस्कार होते हैं और उन्हीं संस्कारों के अनुसार वो साधना करता है। साधकों की बात की गई, नास्तिकों की बात नहीं की गई। तो उसकी श्रद्धा जो होती है या उसके पिछले जो साधनाएं होती पिछले जन्म की, उसके अनुसार वो कार्य करता है। जिसकी सहज श्रद्धा होती है वो तो शुद्ध भक्त हो जाता है, और नहीं तो कुछ दिन वो वेदांत साधना करता है और उसके बाद भक्ति उसकी प्रकट हो जाती है। और कुछ ऐसे होते हैं जिनका केवल भक्ति में ही पूरा विश्वास होता है। कुछ ऐसे होते हैं जो अद्वैत वेदांत और भक्ति दोनों में बराबर होते हैं, दोनों को मानते हैं। जैसे श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार जी, श्री radha baba जी, श्री udiya baba जी, ये लोग ऐसे महापुरुष थे। और कोई कोई ऐसे होते हैं शुद्ध केवल भक्त को ही, भक्ति को ही मानते हैं, और कोई केवल ज्ञान मार्ग को ही मानते हैं, अर्थात अद्वैत वेदांत को ही मानते हैं। इनमें हम किसी की बुराई नहीं कर रहे हैं, अच्छे होते हैं सभी, क्योंकि भगवान ने इन सभी मार्गों को अपना ही मार्ग बताया है। ग्यारहवें स्कंद में भागवत जी में कर्म, ज्ञान, भक्ति तीनों को ही प्रभु ने स्वीकार किया है। कल मैं चर्चा कर रहा था कर्णवास में विराजमान udiya baba की। तो कर्णवास से जब आप भृगु क्षेत्र, जिसको भैरिया बोलते हैं, उधर चलते हैं तो कर्णवास से बाहर निकलते ही थोड़ा दूर चल करके एक मैं बताया था, शायद मैंने सुना शायद उसका कुटिया का जीर्णोद्धार हो गया, अच्युत मुनि की कुटिया। तो वहाँ एक संत से अच्युत मुनि, जिन्होंने कुछ दिन हरि बाबा को वेदांत भी पढ़ाया था, बाद में हरि बाबा तो शुद्ध भक्त हो गए, प्रभु के विशेष प्रेमी, चैतन्य महाप्रभु के आवेश में रहते थे। तो वो अच्युत मुनि के विषय में आज मैं थोड़ा बताना चाहता हूँ।
इनका पूर्वाश्रम का जो नाम था अच्युत मुनि का, वो नाम था पंडित दौलत राम जी। और ये डीएवी कॉलेज लाहौर में संस्कृत विभाग के अध्यक्ष थे। इनकी धारणा थी कि देव भाषा जो है संस्कृत, वो बहुत उच्च कोटि की शुद्ध भाषा है, इसमें लोभ लालच आदि नहीं करनी चाहिए। ये विद्या जिसको दी जाए उसके बदले में कुछ नहीं लिया जाए, निःशुल्क दिया जाए। और विद्यादान वो करते रहते थे महाराज। वो कहते थे कि मनुष्य जिसको भगवान ने ज्ञान दिया है उसे कार्य जरूर करना चाहिए। तो बहुत ही विरक्त संत थे, लेकिन इस कार्य को करने में उनको सुख मिलता था। जब वो नौकरी कर रहे थे तब तो वेतन मिलता था उनको, क्योंकि वो डीएवी कॉलेज में संस्कृत विभाग अध्यक्ष थे, तो नौकरी करने में वेतन तो मिलता था, लेकिन उनको पसंद नहीं था। इतना ज़्यादा उनको असह्य हो गया कि हम कॉलेज में संस्कृत पढ़ाते हैं तो हमको तनख्वाह दी जाती, इस बात से इतना ज़्यादा उनको खराब लगता था कि उन्होंने नौकरी त्याग दी। जो कॉलेज में डीएवी कॉलेज लाहौर में संस्कृत विभाग के अध्यक्ष थे, उस उस पद को ही त्याग दिया उन्होंने। और फिर कहा कि हमें अच्छा नहीं लगता था कि हमको वेतन मिलता है इसके लिए। और फिर पढ़ाना चालू रखा, किंतु वेतन लेना बंद हो गया और पेंशन भी नहीं लिया उन्होंने। वो कहते थे मुझे इसमें पाप लगता है कि मैं संस्कृत की पवित्र भाषा का विक्रय करता हूँ। और वो बोले कि मुझसे पाप हुआ है जो मैंने पैसा लिया है पढ़ाने का, तो इसलिए मुझे इसका प्रायश्चित करना है। तो प्रायश्चित के लिए वो फ्री में ही पढ़ाते थे, कुछ भी नहीं लेते थे जिसको पढ़ाते थे उससे। और इसके लिए वो कर्णवास के निकट में गंगा तट पर रहकर तप, ध्यान और स्वाध्याय में व्यतीत करते थे अपना जीवन। बहुत दिन तो एक नाव पर रहते थे वो, और नाव वाले बाबा भी कुछ लोग उनको कहते थे। तो जब जब वो नाव से बाहर निकलते और उस पर चढ़ते, तब तब कलिमल हारिणी गंगा ये कीर्तन करते, बार बार गंगा जी को प्रणाम करते। उनके पवित्र जल को सिर पर धारण करते, गंगा जी के जल को बार बार। और इस प्रकार शब्दतः और अर्थतः शास्त्रीय आचार का निर्वाह करते थे।
जब तक विधिवत शिखा सूत्र त्याग नहीं किया, संध्या तर्पण नित्य कर्म विधिवत करते थे। गरीब अमीर गृहस्थ विरक्त इसका विचार ही छोड़ दे छोड़ दिया था उन्होंने। और वेदांत ग्रंथों का स्वाध्याय करना चाहता जो भी, उसको महाराज वो अद्वैत वेदांत के ग्रंथ पंचदशी, मधुसूदनी टीका, ब्रह्मसूत्र और उपनिषद ये सब पढ़ाते थे। उदारता की मूर्ति थे, किंतु स्वयं कोई इच्छा नहीं रखते थे। और अपने संशय विपर्य शून्य बोध के बल से विद्वत संन्यास लिया था। बाद में काशी वास करने लगे थे, कर्णवास से चले गए और काशी जाकर रहने लगे। वहाँ श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ और श्रीमद् भागवत श्रवण करते थे। अब भक्तों जो भागवत श्रवण करेगा वो तो भक्त हो ही जाएगा। अब पहले दुर्गा जी की भक्ति आई, फिर उसके बाद भागवत जी की कृपा से कृष्ण भक्ति तो आनी ही आनी थी। तो शुरू हुआ था अद्वैत वेदांत से उनका जीवन, और त्यागमय तपोमय जीवन था। और जब काशी में गए हैं तब तो भक्ति शुरू हो गई उनकी। और इनके शिष्य श्री गौरी शंकर गोयनका ने इनकी स्मृति में अच्युत ग्रंथमाला नाम की संस्था स्थापित की, जिसमें कई वेदांत ग्रंथ हिंदी में अनुवाद करा करके प्रकाशित किए गए। और इनके भक्तों में सेठ गौरी शंकर गोयनका, वृद्धिचंद्र पोद्दार, जमुनालाल बजाज और रामनारायण रुइया आदि कई सेठ और बड़े बड़े विद्वान पंडित लोग भी थे। श्रीलाल याज्ञिक, भूदेव शर्मा, रामावतार विद्या भास्कर, ये लोग थे। अब ये इतना समय बीत गया कि लोग तो नाम भी कम लोग सही सही जानते हैं। इन्होंने अपने शिष्यों को आज्ञा दी थी कि तुम लोग udiya baba का सत्संग अवश्य करो और उनके सानिध्य का सदुपयोग करो। महाराज udiya baba के विषय में उनको बहुत जानकारी हो गई थी और udiya baba से जब मिले हैं अच्युत मुनि जी तो बड़ा पारस्पर परस्पर एक सत्संग हुआ आपस में। और त्याग तो सहज और सरल था, परंतु वैराग्य कहते थे ये कठिन चीज होता है।
अच्युत मुनि जी कहते थे कि त्याग में तो आप घर छोड़ करके दूर चले जाओ, त्याग हो गया, परंतु वैराग्य में तो यह आवश्यक है कि वस्तु पास रहे अथवा न रहे, उसमें किसी प्रकार की ममता या मोह न हो, तो वैराग्य है। श्री महाराज जी ने पूछा कि अज्ञान किसे कहते हैं? udiya baba ने पूछा, क्योंकि udiya baba और अच्युत मुनि कुछ दिन कर्णवास में रोजाना मिलते थे, सत्संग होता था इनका। तो udiya baba ने पूछा, उस समय अद्वैत वेदांती संत माने जाते थे अच्युत मुनि जी, तो विद्वत संन्यास लिया था, उस समय तो दीक्षा नहीं ली थी, लेकिन रहते थे बड़े वैरागी रूप में। तो udiya baba ने पूछा कि अज्ञान किसे कहते हैं? तो अच्युत मुनि जी बोले कि लोग जो कहते हैं कि जो ज्ञान वशिष्ठ आदि को था वो क्या हमें हो सकता है? उन्होंने कहा अच्युत मुनि ने कि यही अज्ञान का प्रधान लक्षण है। और जो भूदेव शर्मा का मैंने नाम बताया, वो कहते थे udiya baba के विषय में कि udiya baba का दर्शन करते ही साक्षात उपरत स्वरूप उनके दिखलाई पड़ी उनको। संसर्ग में आते ही आत्मनिष्ठा के लिए छटपटाहट पैदा हो जाती थी। उनके त्याग, तप और उत्सर्ग की कला प्रत्येक साधक और जिज्ञासु के लिए उत्साह के स्रोत थे। प्रत्येक व्यक्ति उनके पास अपने ही विचारों का समर्थन पाता था, अर्थात ज्ञान का, भक्ति का, सत्कर्म का, और सबके साथ समन्वय की भावना पैदा करने से अपने आप udiya baba की कृपा से हो जाता था, राग द्वेष, राग और द्वेष से मुक्त। यही स्पष्ट जान पड़ता था कि महाराज जी सबसे अधिक कृपा मुझ पर करते हैं। रामघाट कर्णवास का तो कहना ही क्या, जहाँ जहाँ भी वे रहते थे udiya baba, वहाँ का दिव्य और अलौकिक वातावरण देख करके चित्त मुग्ध हो जाता था। किंतु ये तो अनुभव का ही विषय था, जिन्हें ऐसा सौभाग्य प्राप्त हुआ वे ही जानते थे, और लोग तो क्या जान सकते थे उनको। और एक ब्रह्मचारी शिवानंद जी कहते हैं कि मेरे चरणों में, गुरुदेव के चरणों में मेरा अटूट संबंध हुआ और वो बढ़ता ही गया। आकर्षण का मुख्य विषय तो उनका आत्मीयता का व्यवहार था, जो माता पिता और सगे संबंधियों की याद भी भुला देता था तथा वियोग के समय रुला देने में भी समर्थ था। udiya baba को कहते थे प्रेम के अवतार हैं। उनकी निषेध अभ्यास के लिए स्पष्ट गर्जना अंकित हो गई। अंदर की सर्वज्ञता, ईश्वरता और सिद्धि सब वृत्ति जनित है। संसार की सत्यता मानकर विश्वास पूर्वक अनुष्ठान करने से प्राप्त होता है। आत्मज्ञान तो वृत्ति का प्रकाशक है। ये वृत्ति जनित अनुभव का विषय नहीं, उसके विषय में या नहीं ज्ञान अज्ञान बनना या बिगड़ना, प्राप्ति या अप्राप्ति कुछ नहीं कहा जा सकता। ये विलक्षण अनुभूति udiya baba के सानिध्य में रहने से प्राप्त होती थी। ऐसे उच्च कोटि के महाराज जी ज्ञानी थे। अच्युत मुनि जी के एक अन्य भक्त थे ज्वाला सिंह जी। ये भृगु क्षेत्र के व्यवस्थापक थे। वो कहते थे कि अच्युत मुनि जी की आज्ञा से मैं udiya baba के दर्शनार्थ कर्णवास गया और मन में यह जानने की बड़ी उत्कंठा थी कि योग की कौन कौन सी सिद्धियां होती हैं और उन अवस्थाओं में योगी का शरीर किस किस प्रकार का हो जाता है। तो एक बार अच्युत मुनि जी से भी पूछा था उन्होंने, परंतु उन्होंने फटकार दिया कि भक्त को इन बातों से क्या काम, मैं दो दो घंटे एक त्राटक करता था। ये ज्वाला सिंह जी बताते थे, जो भैरिया के व्यवस्थापक थे। तो इस प्रश्न को लेकर कर्णवास गए udiya baba के पास, और जो udiya baba के पास तमाम लोग घिरे रहते थे, स्त्री पुरुष सभी लोग, और बाबा को प्रेम से खिलाते थे। तो ये बात इनको पसंद नहीं आई। तो महाराज ज्वाला कहते थे, ज्वाला सिंह जी, कि मैं जो थोड़ा सा श्रद्धा भी करने लगी तो फिर उनके अंदर पता नहीं कहाँ से एक प्रेरणा उत्पन्न हुई।
बात यह है भक्तों की हर व्यक्ति की श्रद्धा बहुत ऊंची नहीं होती है। अपने मन के दोष महापुरुषों के लिए भी ऐसी ही कल्पना करते हैं कि इनके अंदर भी दोष हैं। udiya baba तो सिद्ध पुरुष थे, तो उनके यहाँ कोई भेद नहीं था, कोई भी आवे दर्शन करने, स्त्रियां आ जाएं चाहे पुरुष आ जाएं, कोई अंतर नहीं मानते थे, क्योंकि ब्रह्म दृष्टि थी उनकी। महाराज बहुत ऊंचे संत थे। तो जब देखा इन्होंने कुरुक्षेत्र के व्यवस्थापक जो ज्वाला सिंह जी थे कि वहाँ बाबा के पास कर्णवास में तो नर नारी सब घिरे घेरे रहते हैं उनको, तो खिलाते पिलाते रहते हैं। तो उनको बिल्कुल पसंद नहीं आया कि क्या लोग इतना बताते थे, बड़े अच्छे संत हैं, तो सब स्त्री पुरुष इनको घेरे रहते हैं, अपने हाथ से खिलाते हैं। तो रंग ढंग बाबा का समझ में आया नहीं, तो अश्रद्धा होने लगी उनको, और इसलिए कुछ पूछा नहीं जो पूछने गए थे, और वापस चल पड़े वो वहीं भैरिया के लिए, कुरुक्षेत्र के लिए। लेकिन मन में उनके रामायण की चौपाई आने लगी, उघरही विमल बिलो विमोचन विलोचन ही के, मिटहि दोष दुख भव रजनी के, सूझहि राम चरित मणि मानिक, गुप्त प्रगट जह जो जह खानिक। उघरहि विमल विलोचन ही के, मिटहि दोष दुख भव रजनी के, सूझहि राम चरित मणि मानिक, गुप्त प्रकट जह जो जहि खानिक। मानस का पाठ किया करते थे तो चौपाई अपने आप गूंजने लगी उनके अंदर। और रात को भगवान की आरती के बाद जब सोए वो ज्वाला सिंह जी भैरिया में, कुरुक्षेत्र में, तो स्वप्न में जो दृश्य देखा वो पहले कभी नहीं देखा था और बाद में भी देखने को नहीं मिला। उन्होंने बताया कि udiya baba के प्रति जब श्रद्धा उनकी नहीं जम पाई स्त्री पुरुषों की भीड़ देखकर, तो सोचने लगे ये तो नाम तो बहुत है लेकिन ये संत कैसे हैं। फिर रात में स्वप्न में देखा उन्होंने कि बड़ा भारी प्रकाश उत्पन्न हुआ और वहीं एक महल है, उसी में से एक पंद्रह सोलह वर्ष की आयु के छोटे से udiya baba निकले और उनका वेश संन्यास का ही था और आगे के दांत भी निकले हुए थे, जैसे उड़िया बाबा की फोटो में आप लोग देखते हैं। तो वे पुस्तक लेकर पढ़ने को बैठ गए। उसके बाद एक बहुत बड़े उड़िया बाबा निकले। उनका मुख सुदूर आकाश में दिख रहा था और चरण फटी हुई पृथ्वी में जल के ऊपर दिखाई दे रहा था। फिर एक बहुत बड़े मोटे उड़िया बाबा निकले, जो सामान्य आकार से बीसों गुना मोटे थे। उसके पश्चात एक बहुत ही दुबले पतले हड्डी के ढांचा मात्र उड़िया बाबा प्रकट हुए। फिर एक ऐसे उड़िया बाबा दिखे जो आकाश में उड़ रहे थे। तदनंतर एक उड़िया बाबा चट्टी पहनकर समुद्र पर चलते दिखाई दिए। फिर अनेकों प्रकार के पशु पक्षियों के रूप में उड़िया बाबा दिखे, जिनका और शरीर तो उन उन पशु पक्षियों के समान था, परंतु मुख उड़िया बाबा का था। फिर महाराज अशर्फियों के ढेर पर बैठे हुए उड़िया बाबा दिखे। इसके पश्चात अनेकों उड़िया बाबाओं का बाजार सा देखा, जिसमें विविध प्रकार के उड़िया बाबा ही भरे पड़े थे। फिर वे सभी स्वरूप अदृश्य हो गए और महाराज जी बोले, देखा, यही योग की सिद्धियां हैं। और उसके पश्चात स्वप्न भंग हो गया। और आप ध्यान रखना, यही पूछने गए थे कि योग की सिद्धियां क्या-क्या होती हैं। ये जो मैनेजर साहब गए थे भृगु क्षेत्र वाले, वे भी पूछने गए थे उड़िया बाबा से कि योग की सिद्धियां क्या होती हैं, और श्रद्धा जमी नहीं तो पूछा नहीं, फिर बिना पूछे ही लौट आए थे। और अब स्वप्न में योग की सिद्धियां सब उड़िया बाबा ने दिखा दी और फिर बोले कि देख लिया, यही होती हैं योग की सिद्धियां। और उसके बाद स्वप्न टूट गया। तो उसके कुछ दिनों पश्चात अनूप शहर में फिर बाबा के दर्शन हुए और वहाँ पंडित बद्री प्रसाद जी द्वारा लिखित योग प्रदीप नाम ग्रंथ की कथा हो रही थी। उसमें उन्हीं सिद्धियों का प्रसंग चल रहा था जिसको उन्होंने स्वप्न में देखा था। और कथा के अंत में महाराज उड़िया बाबा ने फिर कहा इनसे, समझ लिया, जो पूछना था वो समझ लिया, पूछा तो नहीं था, अब इन पूछे ही सब समझा दिया बाबा ने। इससे इन्होंने समझ लिया, अर्थात विश्वास हो गया कि बाबा योगीराज हैं और दूसरों की मन की बात जान लेते हैं, बिन पूछे ही सब बता देते हैं, पहचानना कठिन है इनको।
बाबा ने कृपा करके वो सोचने लगे कि मेरे मन का समाधान करने के लिए स्वप्न में सब दृश्य दिखाए थे। यद्यप मैंने उनसे पूछा नहीं था, वो कहते हैं ज्वाला सिंह जी, तो मैंने पूछा नहीं था, फिर भी मेरे मन की बात जान ली और सारी, सारे प्रश्नों का उत्तर दे दिया स्वप्न में। और फिर बाद में सत्संग में पूछ रहे हैं प्रत्यक्ष रूप से कि अब तो जान लिया सब। तो महाराज उनकी श्रद्धा अटूट उत्पन्न हो गई कि ये मेरी बुद्धि के बाहर के सिद्ध पुरुष हैं। और फिर बाद में जिज्ञासा हुई कि ज्ञानी ज्ञान की सात भूमिकाओं में किन किन अवस्थाओं में प्राप्त होता है, उसके आहार विहार आदि आचरण आदि कैसे होते हैं। तो एक दिन सुना कि बाबा हाथरस में हैं और वहाँ जा कर के दर्शन किया तो रात में सोया तो स्वप्न में देखा कि सात स्वरूप सात स्थानों में बैठे हैं और उनका दृष्टा होकर सबको देख रहे हैं। उनमें से चार स्वरूप तो बोलते चालते और तीन मौन हैं। उन तीनों की विलक्षण अवस्था है। इतने में बाबा के दर्शन हुए, बोले ये अवस्थाएं बहुत शीघ्र ही तुम्हें देखने को मिलेंगी। उसके दो दिन पश्चात बिठूर से एक ब्रह्मचारी जी आए, योगनानंद उनका नाम था। तो उन्होंने सात आठ श्लोक लिखवाए जिसमें उनकी शंकाओं का समाधान था। और वो कहते हैं कि एक बार मुझे वायु रोग रहा बरसों, सारा शरीर सुन्न सा रहता था, बुद्धि काम नहीं देती थी, बहुत चिकित्साएं की, निराश होना पड़ा हर चिकित्सा से। तो बाबा की, udiya baba की कृपा हुई और तखत पर वो लेटे थे, बाबा का चित्रपट सम्मुख था। अकस्मात उस चित्र में ही ध्यान लगाए नींद आ गई और फिर देखा कि बाबा हाथ में कमंडल लिए खड़े हैं और कह रहे हैं कि ठाकुर तू बाजीकरण खा। फिर उनकी आंख खुल गई तो उन्होंने लल्लू वैद्य जी से बाजीकरण देने को कहा। उन्होंने सब बाजीकरण औषधियों को मिला करके उनकी सात पुड़ियाएं बना दी। उनमें से एक पुड़िया खाने पर बता रहे थे कि शरीर की हड्डी और नाड़ियों के दर्शन होने लगे, रक्त का संचार होने लगा, शरीर में अद्भुत चमत्कार और बल की स्फूर्ति दिखलाई पड़ी। और दूसरे दिन मालूम हुआ कि बाबा भिरावटी में हैं, तो सवारी द्वारा भिरावटी पहुंचे। वो सातों पुड़ियाँ खाने पर शरीर पूर्ण निरोग हो गया। जब बाबा का दर्शन करने गया तो कहने लगे, अब तो तू ठीक हो गया।
अब तो इन औषधि की भगवान का प्रसाद समझ करके सेवन करना। और महाराज वो कहते हैं कि हजारों रोगियों को मैंने ठीक किया और udiya baba से कहा कुछ नहीं था, केवल मन में सोचा था, और बाबा ने इतने चमत्कार किए कि मुझे जीवन ही प्राप्त हो गया, नहीं तो मृत्यु प्राप्त होने वाली थी। तो इस प्रकार से जिसकी श्रद्धा में भी संशय होता था, बाबा उसके ऊपर भी कृपा करके ज्ञान प्रदान करते थे, समस्या का समाधान प्रदान करते थे और बड़े-बड़े जिज्ञासुओं की जिज्ञासाओं को पूर्ण कर देते थे। तो वो क्षेत्र जो है कर्णवास के निकट का ही है, भृगु क्षेत्र, वहाँ की बात मैं आपको सुना रहा था। आगे फिर आपको बताऊंगा। आज बाबा को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।